दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 2 मार्च 2023, फागुन शुक्ल पक्ष एकादशी, संवत दो हज़ार उन्यासी। दोस्तों आज के शो में हम चर्चा करेंगे मसूर के ऊपर। मसूर के ऊपर अक्सर काफ़ी दबाव पड़ रहा है और ये भी समाचार मिल रहे हैं कि देश में इस साल मसूर की बुआई लगभग 10% से अधिक है। क्या हो सकता है, क्या संभावना है, जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल 42 commodities पर लगातार अपडेट और विश्लेषण देता है। हम वर्तमान ही नहीं, हम भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों आज आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें यदि पसंद आए तो। बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी पुश कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन के जरिए हम हर सूचना जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचा पाएँ। दोस्तों याद रखिएगा, आज जमाना सूचना तंत्र का है, जो जितना ज़्यादा अपडेट रहेगा वो उतना ही व्यापार व्यवसाय में दूसरों से आगे चलेगा। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि मसूर की बुआई लगभग 10% से अधिक का प्रारंभिक अनुमान है और इस साल मसूर का जो यील्ड है वो भी 1000 से बारह सौ रुपये, बारह सौ क्विंटल प्रति हेक्टर आसानी से आने के समाचार मिलते हैं। मंडियों में मसूर की तेज अराइवल हो रही है और होली के बाद आवक का प्रेशर बहुत अच्छा देखने को मिल सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। जहां तक मध्य प्रदेश की बात करें तो फिलहाल वहां पे 20 से पच्चीस हज़ार बोरी मसूर की आवक हो रही है और किसान मंडियों में लगभग 5000 से 5300 रुपये में बेच रहे हैं। गौरतलब है कि मसूर की एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस 6000 है, यानी उससे नीचे बिक रही है। होली के बाद मध्य प्रदेश में किसानों को एमएसपी के भाव पर सरकार द्वारा खरीदारी शुरू होने की उम्मीद लगाई जा रही है। गौरतलब है इस वर्ष मसूर की का बेहतरीन उत्पादन है और सरकारी खरीदी अच्छी हो होती है तो दाम कुछ रख सकते हैं, लेकिन अभी मसूर के ऊपर दबाव जारी रह सकता है। लेकिन मसूर के लिए एक खबर अच्छी ये भी है कि तुअर दाल महंगा होने से मसूर की मांग इस वर्ष थोड़ी अच्छी रह सकती है, क्योंकि आपको याद होगा कि लगभग 2-3 महीने पहले ही से ही हम आपको लगातार मसूर के ऊपर कह रहे हैं कि मसूर को अवॉइड करना चाहिए और आवश्यकता अनुसार ही खरीदारी करनी चाहिए ताकि बड़ा स्टॉक मसूर से करने से बचना चाहिए। और मसूर के अंदर लगातार गिरावट के समाचार मिल रहे हैं क्योंकि इस साल मसूर की जोरदार बुआई को देखते हुए घरेलू मांग पर भी काफ़ी दबाव था और साथ-साथ विदेशों में भी अच्छी फसल होने से लगातार इंपोर्ट का भी प्रेशर बना हुआ है। और दोस्तों याद रखिएगा, तो मसूर हो या तुअर, उड़द हो या मूंग या फिर चना, इसकी विशेष जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पे लगातार बने रहिए।
दोस्तों, Ajayastromoneyguru आपको तिलहन, दलहन, मसाला, कपास, गवार सीड पर लगातार अपना विश्लेषण देता है, जो कि सत्य साबित होता देखा जाता है। दोस्तों, अब खबर निकल के आ रही है काबुली चने पर। काबुली चने का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले कुछ अधिक होने की उम्मीद लगाई जा रही है। यह भी एक गौरतलब है कि भारत में देसी चना और काबुली चने की बिजाई क्षेत्र के आंकड़े अलग-अलग जारी नहीं होते हैं, इसलिए अक्सर इसमें कंफ्यूजन यानी असमंजस जारी रहता है। खबर निकल के आती है कि देसी चने की बिजाई इस बार कम है, लेकिन काबुली चने की बिजाई इस बार शानदार है। खाली महाराष्ट्र के अंदर देसी चने की अच्छी बिजाई के समाचार हैं, लेकिन महाराष्ट्र के अतिरिक्त देश के सभी इलाकों में देसी चने की बिजाई के कम आंकड़े नजर आ रहे हैं। चालू वर्ष में काबुली चने का घरेलू उत्पादन गत साल से बेहतर होने की उम्मीद लगाई जा रही है, क्योंकि काबुली चने ने शानदार तेजी दिखाई दी है। भारत भारत में 2023 में काबुली चने का एक, एक आक्रामक निर्यातक देश बना रहने की उम्मीद जारी है और मैक्सिको में नई फसल आने के आने तक भारत ग्लोबल बाजार का रुख तय करने में एक कामयाब हो सकता है। भारत का निर्यात प्रमुख पड़ोसी देश जैसे अफ्रीका के कुछ भाग और मध्य पूर्व एशिया के देशों पर अपना ध्यान रखते हैं, जबकि कनाडाई निर्यातों की नज़र अमेरिका, पाकिस्तान और कुछ यूरोप, यूरोपीय देशों पर रहती है। भारतीय काबुली चने के लिए ग्लोबल मार्केट पर भाव अभी काफ़ी असर होता है, मगर लेकिन भारत का प्रमुख कंपटीटर या प्रतिद्वंदी कनाडा होता है। कनाडा को काबुली चने के निर्यात में अमेरिकी और मैक्सिको से सीधा मुकाबला करना पड़ता है। अमेरिकी में पिछले साल काबुली चने का उत्पादन बढ़ा था, लेकिन मगर प्रोसेसर्स ने घरेलू प्रभाव में इसकी खपत बढ़ने पर विशेष ध्यान दिया था, जबकि कनाडा और मैक्सिको की नज़र का निर्यात बाजार पर केंद्रित रही। यदि चालू वर्ष के दौरान अमेरिका में बिजाई क्षेत्र बढ़ता है तो इसकी संभावना कम है, तो कनाडा के निर्यातों के लिए आगामी मार्केटिंग सीजन में एक चुनौती बढ़ सकती है। गौरतलब है कि मैक्सिको में उच्च क्वालिटी एवं बड़े दाने वाले काबुली चने का उत्पादन होता है। कुछ देशों में इसकी अच्छी मांग भी रहती है। इसकी कीमतों के आधार पर ही देशों के बाकी देशों में काबुली चने के, के भाव निर्धारित होते हैं। यदि हम चालू वर्ष की बात करें तो मैक्सिको में काबुली चने का उत्पादन एवं निर्यात योग्य जो स्टॉक है उसमें काफ़ी अंतर देखा जा रहा है और ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादातर जो उत्पादन है वो देसी चने का होता है। तो तो महत्वपूर्ण ये रहेगा कि काबुली चने पर अभी आपको सावधानी बरतनी चाहिए। जहाँ तक देसी चने की बात है, देसी चने के अंदर बाजार जल्दी ही एमएसपी से ऊपर जाने की एक अनुमान और आकांक्षा जताई जा रही है। दोस्तों, मार्च और अप्रैल का महीना महत्वपूर्ण साबित होगा चने के लिए। क्या अब ये बहुत अच्छी तेजी की तरफ अग्रसर होता है या फिर गिरावट की ओर? दोस्तों, विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कीजिए। या याद रखिए, दलहन तिलहन मूंग के ऊपर या फिर तुअर के ऊपर हमने आपको विशेष जानकारियां दी थी जो कि सत्य साबित हुई थी। साथ साथ तिलहन के अंदर एक और महत्वपूर्ण बात है, तिलहन के अंदर मार्च और अप्रैल महीना बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। क्या ये तेजी दिखाएगा या मंदी, इसकी विशेष रिपोर्ट के लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.